मेकअप इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के लिए बहुत अहम है। हसीन से हसीन चेहरा भी जब कैमरे के सामने आता है तो उसको मेकअप की ज़रूरत पड़ती है। What is makeup? Makeup जानने के लिए मेकअप आर्टिस्ट का होना ज़रूरी है और मेकअप आर्टिस्ट को मेकअप जानने के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट अपने जहन में रखना चाहिए कि makeup is an optical illusion. हम इल्यूजन क्रिएट कर रहे हैं। एक मेकअप आर्टिस्ट कलर भरता है, चेहरे के खदोखाल को उभारता है, उसी तरह से जिस तरह से एक आर्टिस्ट एक प्लेन कैनवस के ऊपर पहले लकीरें खींचता है और उसके बाद कलर भरता है। मेकअप जो है वो चेहरे के खदोखाल को, उनके नकूश को उभारता है। इसलिए मेकअप जो है वो आपके सामने एक वो पिक्चर पेश करता है जो आपकी रिक्वायरमेंट होती है, नंबर वन कैरेक्टर की, नंबर टू उस पर्टिकुलर मोड की, या आपको वो क्रिएट करके देता है वो ऐसा चेहरा जिसको लोग पसंद करते हैं और जो आप समझते हैं कि बेहतरीन और ख़ूबसूरत चेहरा है। हर मेकअप आर्टिस्ट कुछ अहम चीज़ों को अपने जहन में रखता है तो वो मेकअप आर्टिस्ट बनता है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फेस की एनाटॉमी क्या है एंड what is anatomy. आपके मसल्स, आपके बोन्स, आपके चेहरे के जो शेप्स होते हैं उसको समझना। उसके बाद कैमरे के लिए लाइट की ज़रूरत होती है। जब आप लाइट को समझते हैं तो उसके बाद आपको कलर के बारे में पता होना चाहिए कि कौन से कलर्स जो हैं वो किस लाइट में कैसे रिएक्ट करते हैं, उनका असर क्या होता है और उनका रिज़ल्ट क्या आता है। और उसके बाद आपको कलर मिक्सिंग आनी चाहिए। ये बहुत चार इम्पॉर्टेंट और अहम पहलू होते हैं किसी भी मेकअप आर्टिस्ट को अच्छा मेकअप आर्टिस्ट बनने के लिए। सो, इन चार अहम सब्जेक्ट्स को हम अपने डिफरेंट प्रोग्राम्स में डिस्कस करेंगे ताकि आप इसके बारे में जान सकें और एक बेहतर मेकअप आर्टिस्ट बन सकें। मेकअप आर्टिस्ट मास्टर्स होते हैं इल्यूजन में, मैनिपुलेट करते हैं चेहरे के फीचर्स और उसके शेप को। इसके लिए ज़रूरी होता है कि उनको थोड़ी बहुत एबिलिटी, थोड़ी बहुत स्किल जो है वो पेंटिंग और ड्राइंग की हो, ताकि उनको वैल्यू, शेडो और लाइट का इल्म हो।
So the idea for makeup uh, for men is just to correct imperfections and take the shiny out of them, and that's it. You don't want them to look with makeup on <laughs> at all. Just put here. So now we're mixing the foundation with the moisturizer, and uh, that's just for being more natural. If you apply directly the foundation, it's gonna be too heavy. So the camera, especially if it's high definition, it's gonna be very, I mean, it's gonna take it very close, so it's gonna notice that it has a lot of makeup on.
Beautiful. So you can play with the eyeshadow also to make eyes bigger or smaller or brighter or whatever.
एक अच्छा मेकअप आर्टिस्ट बनने के लिए जहाँ पर आपको अपने स्किल को जानना है और पहचानना है, वहाँ पर एक अच्छे मेकअप आर्टिस्ट की बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जो उसके वर्क से मुतालिक होती हैं, उसके वर्क प्लेस से मुतालिक होती हैं और अगर वो उन तमाम चीज़ों को रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जो है वो मुकम्मल करते हैं तो बहुत जल्द ही वो अपना एक मुकाम बना लेते हैं in that particular set, in that particular area या उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में जिसके लिए उनको हायर किया गया है।